बिल की अवरोथक बिमारी सुपिरियर वेना कावा सिंडरोम से पीडित बुजर्ग जो की ब्रेस्ट कैंसर सर्वाइवर है उसको सुपर स्पेसिलिस जॉक्टर नी नए जीवन दिया है। सुपिरियर वेना कावा सिंडरोम कैंसर की वज़े से ही होता है। 78 वर्ष ये बुजर्ग महिला जिनका वर्ष 2011 में कीमो थेरेपी वर रेडियो थेरेपी से इलाज किया गया था अचानक चेहरे और गर्दन पर सूजन एवं सास लेने में बेहत तकलीफ होने पर होस्पिचल लाया किया था उनके स्थीती ऐसी थी कि वेंटिलेटर के स्पॉर् सिटी स्केन और एंजियोग्राफिक किया गया जिससे पता लगा कि उनकी चार नसे पूरी तरह से अवरुद हो गई है हाथों में गले में और हार्ट में सप्लाई करती है अगर वो एस्वीसी से बंद हो जाए तो एकस्मात मुत्यों होने का चांस बहुत बढ़ जाता है किस तरीके से हमने ये टीटमेंट किया कैसे मैं अपनी स्पेशालिटी, कैंसर सरज्जरी की स्पेशालिटी और अनसेजिया की स्पेशालिटी सब ने मिलकी एक महिला जो डی sweeping को रात को आई थी दो सबादो बजे करीब हमने इनको cat lab में लिया और इनको एक endovascular approach के जरीए जो एक भारत में दो या तीन cases हो चुके हैं दिल्ली NCR में मेरे हिसाब से पहला case है जो हमने endovascular approach के जरीए इसको नाकेवल SBC को साफ किया right side की गले की नस को right side की shoulder की नस को left side की गले की नस को left side की shoulder की नस को और नीचे की नस को पुरा साफ किया over a period of two days two and a half hours each side एक एक time पे with a team of almost seven, eight doctors involved तो एक major breakthrough है जिसमें हम open heart के बगैर ये काम कर पाए और उसके बाद best thing was दो दिन के अंदर अंदर जो patient की recovery was sudden and immediate SVC syndrome में जैसे एक एक मिनिट में जो है आपकी मूव की swelling बढ़ती रहती है और पंदरा मिनिट में swelling ऐसे बढ़ जाती है कि आपको पता ही नी चलता कि ये वही इनसान था जो पहले था और उसके बाद recovery भी इनकी उतनी ही वैसे ही ममी को अचानक से सांस लेने में प्रोब्लम होने लगी उनसे उठा ही नहीं जा रहा था तो कुछ देर हमने वेट किया कि शायद कुछ जटका कुछ आ गया हो तो swelling फिर बढ़ती ही चली जा रही थी एक दम चैस्ट से उपर का पार्ट एक दम डबल हो गया था अब है ममी को यहां लेकर आए तो काड़ियो देपार्टमेंट में हमें बेजा गया वहां हमें डोक्टर अमीजी मिले वहां उन्होंने इमीडिटली अटेंट करते हुए तुरंट एक्षन लिया और ममी को आई सीउ में किया आइडमीट किया और उन्होंने बताया कि जैसे कुछ टेस्ट वगरा हुए फिर उन्होंने बताया कि नसे काफली ब्लोक हैं तो उसके रिस्क और उसके बेनेफिट दोनों बताते हुए उन्होंने डिसिजन लेने को कहा तो हमने उनकी गाइडेंस के अकॉर्डिंग हमने हां और डॉक्टर सर के टच में रहे उन्होंने दो दिन का पूरा टाइम लेते हुए नसों को खोला और हमें स्टेटस भी बताते रहे तो उसके बाद जो इमिडियर जो रिलीफ हमें दिखाए दिया तो बहुत सैटिसफेक्टरी था तो अभी हम तीन महिने से सर के टच में ही ह हैं और मुमी आज बिल्कुल ठीक हैं इसालों के लिए